एक जंगल में जंगल का राजय तेथ और उसका प्यारा सा दुफ सिता रहती, पूरा जंगल इनकी दोस्ती की दार देता था और एक जिन प tekn झोटी सी बात को लेकर जिते से लड़ने लगा उसके बाद कहने लगा जंगल का राजा मैं हूँ और तुम्हें कल से मुझे राजा जी कहना होगा आज से हम दोनों की दोस्टी तोटती है और मैं राजा और तुम पढ़ जाहो उसदिन के बाद से टाइगर कभी भी जंगल में नजर नहीं आया व є हमेशा के लिए जंगल छोड़के दूसरे जंगल में चला गया पर फिर वे सेर अपने राजा होने पर गरूर करता था और मैं मजे से राज करता रहा एक दिन सेर की सेना पती लोमडी जंगल में सबसे ज़्यादा चोरी करने वाले बंदर को पकड़ कर ले आती है तब सेर ने बंदर को मौत की सजा शुना दी और कहा तुम्हारी वज़े से जंगल के बहुत से जानवर परेसान है इसलिए मैं तुम्हें मोत की सजा सुनाता हूँ आज से ठीक दो महीने बाद तुझे जंगल के सबसे उंचे पहाड से धक्का दे कर मार दिया जाएगा इस तरह बंदर को जेल में डाल दिया गया बंदर का भी एक बहुती प्यारा सा दोस्त हीरन था जब उसे इस बाद का पता चला कि उसका दोस्त गिरिफतार हो गया है तो फैब बंदर से मिलने आ गया और कहा देखो दोस्त हमेशा तुमसे कहा करता था ना कि गलत काम मत करो एक दिन तुम्हें इसकी सजा भूगता नहीं पड़ेगी उसके बाद हीरन जंगल के राजा सेर के पास गया और कहा क्या मैं कुछ दिनों के लिए अपने दोस्त बंदर की जगए जेल में रह सकता हूँ और आप मेरे दोस्त बंदर को कुछ दिनों के लिए जेल से निकाल सकते हो सेर ने कहा तुम्हारा दोस्त बंदर अगर दो महिने बाद वापस नहीं आया तो उसकी सजा तुम्हें वुक्तने पड़ेगी जी महाराज मैं उसकी जगए पर मरने के लिए तयार रहूँगा और उसके बाद हिरन को जेल में डाल दिया जाता है बंदर को आजाद कर दिया जाता है बंदर जाते समय हिरन से कहता है दोस्त तुम सिर्फ कुछ दिन इंतजार करो मैं बहुत जल्द वापस आ जाओंगा पर दो महिने पूरे हो जाते पर बंदर वापस नहीं आता है जंगल का राजा हीरन से आकर कहता दो तुम्हारा दोस्त बंदर अभी तक वापस नहीं आया कल तुम्हें जंगल के सबसे उंचे पहाड पर ले जाकर नीचे गिरा जाएगा और मार दिया जाएगा कोई बात नहीं माराज मैं सचा के लिए तयार हूँ और अगले दिन हीरन को जंगल के सबसे उंचे पहाड पर ले जाया जाता है और उसी पर समय बंदर भी वहाँ आ जाता है और कहता भूद बहुत सुक्रिया मेरे दोस्त अब तुम आजा दो मैं अपनी सजा भूगत लेता हूँ तभी हिरन करता है दोस्त तुम क्यों आए तुम्हें नहीं आना कर देता तुम वापस चले जाओ मैं तुमारी जगह अपनी जान दे दूंगा सेर् यह सब देख रहा होता है और उसे इन दोस्त दोनों की दोस्ती को देख पर रहम आ जाता है और सेर तुरंट कहता है तुम दोनों में से किसी को भी मढ़ने की कोई जरूरत नहीं है मैं तुम दोनों की सेजा माफ करता हूँ के बाद बंदर और हिरन खुसी-खुसी वापस चले जाते हैं सेर दोड़ता हूँ अपने दोस्ट चीता के पास जाता है और कहता है दोस्त चीता मुझे माफ कर दो मैं तुम्हारी सची दोस्ती को पहचान नहीं पाया